आट्यों की कारवाई से जहाजपूर के निजी स्कूल में मचा हड कांप तेरह वाहन जप जहाजपूर कस्बे में लंबे समय से मासूम बच्चों को खटाराव पुराने वाहनों में परिवहन कर विद्याले लाने ले जाने की शिकायत पर आज एक पर फिर रार्टियों की कारवाई हुई है परिवहन अधिकारी शकील अली ने बताया कि कस्बे सहित आसपास के क्षेत्रों में लंबे समय से शिकायत मिल रही थी कि मासूम बच्चों को निजी विद्याले संचालन नियमों को ताक में रखकर खटारा वाहनों में मासूमों को विद्याले में लाने ले जाने का कारिकर रहें 15 तारीक को भी इसी प्रकार की कारवाई को हुई रहीं परंतु चलान राशी जमा कराने के बाद भी विद्याले सुन्चालकों का रुख नहीं बदला इसलिए एक बार फिर आज कारवाई को किया गया इस कारवाई में निजी विद्याले कि तीन वेने टेमपो सहे दो डामपर एक कमांडर जीप वे छे ट्राक्टर जप्त किये गौर तलब है कि 16 जुलाई को कारवाई के बाद भी बच्चों को भरने संबंदित समाचार मीडिया में प्रकाशित हो रहे थे जिसके बाद परिवहन अधिकारी नए मीडिया की खबर को गंभीरता से लेते हुए एक बर फिर कारवाई को अंजाम दिया है वहीं सुत्रों के मुताबिक जानकारी प्राप्थ हो रही है कि आज की कारवाई से निजी स्कूल संचालक अपनी स्कूल बंद करके फरार हो गए हैं परिवहन अधिकारी ने बता की करवाई लगातार जारी रहेगी कार्यवाही के दोरान मदन सिंग जगदीश सिंग विक्रम सिंग मोह जुद रहे